अस्सलाम वालेकुम चैनल Bismillah Rasoi में आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Chinese Maggi banane ki recipe. Chinese Maggi banana बहुत ही इजी है और टेस्ट तो इसका बहुत ही मज़ेदार होता है। तो आप Maggi की इस डिफरेंट और इंटरेस्टिंग रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आइए देख लेते हैं कि Chinese Maggi को कैसे बनाते हैं। Chinese Maggi बनाने के लिए हमने लिए तीन पैकेट नूडल्स, एक cup हरी प्याज, वन टीस्पून बारीक कटा लहसुन, वन टीस्पून बारीक कटा अदरक, दो हरी मिर्च कम तीखी वाली, एक मीडियम साइज़ की प्याज को हमने बारीक कट कर लिया है। और साथ ही हमने लिए पीली, हरी, लाल शिमला मिर्च, इनको भी हमने बारीक कट कर लिया है। और हमने लिए एक cup पत्ता गोभी, इसको भी हमने बारीक कट कर लिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें Maggi के नूडल्स को बॉईल करना है। तो हमने कढ़ाई में छः cup पानी लिया है और पानी कम या ज़्यादा भी हो तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि नूडल्स को हमें सिर्फ बॉईल करना है। पानी के बॉईल होते ही हम नूडल्स ऐड कर देंगे। अगर आपको लंबे लंबे नूडल्स पसंद हैं तो बिना तोड़े ही ऐड कीजिएगा। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर 80% कुक कर लेंगे। और ये लीजिए तीन मिनट गुजर चुके हैं, नूडल्स हमारे 80% कुक हो गए हैं। अब हम इसको फटाफट निकाल कर ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे, क्योंकि ऐसा करने से हमारे नूडल्स आपस में चिपकेंगे नहीं। और ये लीजिए नूडल्स को हमने ठंडे पानी से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा ऑयल और इसको मिक्स कर देंगे ताकि हमारे नूडल्स आपस में चिपके ना और एकदम खिले खिले बने। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये देखें आप, नूडल्स एकदम खिले खिले बने हैं, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। तो चलिए अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, गैस को ऑन करेंगे और उसमें ऐड करेंगे पचास ग्राम ऑयल। ऑयल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा लहसुन और अदरक और एक से दो मिनट हम इसको हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। दोनों को अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी प्याज और इसको भी हम दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर ही फ्राई कर लेंगे। प्याज को अच्छे से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। हमने यहाँ पर दो हरी मिर्च यूज़ की है। अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो आप ज़्यादा हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। हरी मिर्च को भी अच्छे से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी प्याज और इसको भी हम एक से दो मिनट हाई फ्लेम पर ही फ्राई कर लेंगे। अब बारी आती है इसमें लाल, पीली, हरी शिमला मिर्च ऐड करने की और साथ ही हम ऐड कर देंगे पत्ता गोभी और सभी सब्जियों को हम बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। सभी सब्जियां हमारी अच्छे से फ्राई हो गई हैं, लेकिन हमने इन्हें दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया था क्योंकि सभी सब्ज़ी ऐड होने के बाद काफ़ी सारी हो गई थी और हमें इसमें नूडल्स भी ऐड करने थे, फिर उनको मिक्स भी करना था, जिनको मिक्स करने में काफ़ी दिक्कत होती, तो हमने सभी सब्जियों को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया था। तो सब्जियाँ तो हमारी रेडी है। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब हम एक बोल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे one tablespoon soya sauce, two tablespoon red chilli sauce.
1 tablespoon green chilli sauce, 1 tablespoon vinegar और इन सभी को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी सॉस को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे तीनों टेस्ट मेकर और साथ ही हम ऐड कर देंगे एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सॉस हमारी रेडी हो चुकी है और सब्जियां भी हमारी फ्राई हो गई है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नूडल्स। नूडल्स ऐड करने के बाद हम इसको सब्ज़ी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम ऐड कर देंगे सॉस और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसे 2 से 3 मिनट और कुक करना है और फिर हमारी कलरफुल मज़ेदार Chinese Maggi बनकर तैयार हो जाएगी। और ये लीजिए 2 मिनट भी गुजर चुके हैं, Chinese Maggi भी हमारी बनकर तैयार है। अब हम इसको एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। और गार्निशिंग के लिए हम ऐड कर देंगे थोड़ी सी हरी प्याज। और ये लीजिए लजीज Chinese Maggi बनकर तैयार है। आप भी इस Chinese Maggi की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीनन ये आपके घर में सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो ये थी आज की बहुत ही इजी और मज़ेदार सी रेसिपी। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब हम मिलेंगे आपको अपनी अगली वीडियो में एक नई और इजी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।